Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir Unlimited Study Zone. So rigid body and particle rotation का चैप्टर चल रहा हमारा, जिसमें आज जो हमारा टॉपिक है बच्चों, आज हमको डिस्कस करना है टॉर्क। इसके पहले की सारी चीज़ें कल तक हमने डिस्कस कर ली हैं और आज हम डिस्कस करने वाले हैं टॉर्क। तो टॉर्क क्या होता है बेटा? टॉर्क का दूसरा नाम है moment of a force. Okay, torque का दूसरा नाम है मोमेंट ऑफ अ फोर्स, यानी एक तरीके से फोर्स का घूमना, फोर्स का घूमना। तो यहाँ पे फोर्स जो देगा आपको रोटेशनल इफेक्ट देगा। आपने फोर्स के दो तरीके के इफेक्ट रियलाइज करे हैं, आपने फोर्स के दो तरीके के इफेक्ट रियलाइज करे हैं। एक अगर आप किसी ब्लॉक को, एक आप किसी ब्लॉक को किसी बॉडी पे रख दें, सरफेस पे रख दें, और अगर आप इस फोर्स को धक्का दें, है ना, तो क्या करेगा यहाँ पे फोर्स क्या होने लगेगा, स्लाइड होने लगेगा। एक डिस्टेंस तक जाके या डिस्प्लेसमेंट तक जाके फोर्स स्लाइड हो जाएगा। और आप यहाँ पे जो चीज कैलकुलेट करते हो that is equals to work calculate करते हो। आपके फोर्स ने जो किया वो क्या किया, वर्क किया, और आप निकालते हो force multiply by distance. This is the amount of work. बोलिए क्लियर है बेटा?
हाँ सर।
अब देखिए आपके घर में दो प्रकार के दरवाजे होते हैं। एक होता है चैनल गेट, जिसपे एक किनारे एक बीम होती है और बीम के सामने एक रेलिंग टाइप की होती है, और यहाँ पे आप पुश करते हो और ये चैनल गेट स्लाइड होकर के खुल जाता है। दूसरा गेट आपने देखा होगा, यहाँ पे एक बीम है, उस पे दो हिंज कसे रहते हैं और उन हिंज पे दरवाजा कसा रहता है, और आप इस दरवाजे के नॉब को पकड़ करके इसे अंदर की तरफ खींचते हैं, ये ऐसे सामने की तरफ। अब आप महसूस करिए कि आप क्या कर रहे हैं। इसके अबाउट आपका दरवाजा मूव करेगा, इस एक्सिस के अबाउट। तो ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, इसके अबाउट आपका दरवाजा क्या करेगा, मूव करता है। यहां से लेकर के यहां तक ये दरवाजे का वो नॉब है जिसको पकड़ के आप खींचते हैं। तो ये यहां तक की जो आर्म है बेटा, यहां तक की जो डिस्टेंस है आर, ये है बेटा लीवर आर्म, इसको हम लीवर आर्म बोलते हैं आर डिस्टेंस को। ये जो डिस्टेंस है ये लीवर आर्म है, और आप इसको पकड़ करके इसमें फोर्स लगाते हैं, और जो फोर्स आप लगाते हैं वो एकदम 90 डिग्री पर लगाते हैं।
तो ये जो फोर्स है, ये जो फोर्स है, ये क्या करता है? रेडियस को फोर्स की डायरेक्शन में लाने की कोशिश करता है। मतलब ये रेडियस जो है आगे चल के ऐसे आ जाती है और आपका फोर्स इधर की ओर लगता जाता है। बोलो बेटा, लगता है कि नहीं लगता है? और ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक है ना? तो अब क्या होगा बेटा, इस तरीके से आपका दरवाजा जो है घूम करके देखिए कुछ ऐसे आ जाएगा। नई पोजीशन में आपका दरवाजा आपको ऐसे दिखाई देगा और बाहर से गेस्ट अंदर आ जाएँगे। तो ये देखा आपने इस तरीके से, एरो मेरे को उल्टा बनाना पड़ेगा एक्चुअली, दरवाजा अंदर की ओर खुल रहा है, ये देखिए ऐसे। तो ये क्या दिख रहा है आपको? फोर्स कौन सा इफेक्ट क्रिएट कर रहा है? पहले फोर्स कौन सा इफेक्ट दे रहा था? स्लाइडिंग इफेक्ट बॉडी को। अब फोर्स कौन सा इफेक्ट दे रहा है बॉडी को? Rotating effect, rotating effect. तो बेटा फोर्स जो रोटेटिंग इफेक्ट देता है उसको हम किसमें नापते हैं? उसको हम टॉर्क में माप, मापते हैं कि फोर्स कितना रोटेशन इफेक्ट दे सकता है। So that is called torque. तो टॉर्क जो होती है वो फोर्स के रोटेशनल इफेक्ट का मेजरमेंट होता है, ठीक है ना। टॉर्क जो होता है वो फोर्स के रोटेशनल इफेक्ट का मेजरमेंट होता है। So what is torque? It is the measurement of the rotational effect of force, rotational effect of force. जी हाँ, तो जिसका जितना ज्यादा टॉर्क होगा उतना ज्यादा रोटेशनल इफेक्ट जनरेट होगा। फॉर एग्जाम्पल आपके पास में एक फिरकी है, ये फिरकी है, आपने बचपन में खरीदी होंगी मेला ठेला में, ये मिलती है इस तरीके से, फिरकी है। दो फिरकी है, एक बड़ी फिरकी है और एक छोटी फिरकी है। तो जो छोटी फिरकी होती है आप उसको सिंगल हैंड से ही घुमा लेते हैं क्योंकि उसका घुमाने के लिए उसका वेट कम होता है। मगर जो बड़ी फिरकी होती है उसको दोनों हाथ से घुमाते हैं, दोनों हाथ में पकड़ करके देते हैं। तो आप देखिएगा ये काफी देर तक रोटेट होती रहेगी, ये काफी देर तक रोटेट और ये जल्दी रुक जाएगी, ठीक है ना। तो जिसमें आप ज्यादा ताकत लगा के घुमाएँगे मतलब उसमें आपने टॉर्क ज्यादा दिया है, ठीक है ना। जैसे दो लोग झूले झुला रहे हैं, दो लोग झूले झुला रहे हैं, देखिए ये वो पार्क वाला झूला है, Shourya आपके घर के पीछे लगा ना पार्क वाला झूला? हाँ, बहुत प्यारा पार्क था आपके घर के पीछे, उस पे। चलिए, ये तो ये इस तरीके से झूला है। अब मान लीजिए बेटा इस झूले के दो सीन हैं, तो एक तुम आए और एक मैं आया, और दोनों ने दो अलग-अलग केसेस पे झूले को घुमाया, ठीक है ना। मैंने इस टोकरी को हाथ मारा और मेरे एक बार हाथ मारने पर ये जो पूरा का पूरा सिस्टम है ये दो राउंड ट्रेवल किया, और तुमने भी इस पे घुमाया और तुम्हारे हाथ मारने पे ये सिस्टम, ये टोकरी यहाँ से चली और चल करके एक राउंड कंप्लीट करके यहीं पर आ गई। मतलब यहाँ पे इसने कितना कंप्लीट किया? वन राउंड कंप्लीट किया। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो बताइए ज्यादा जोरदार टॉर्क किसने लगाया, आपने लगाया कि मैंने लगाया? बिल्कुल। तो यहाँ पे जो मेरा टॉर्क है वो ज्यादा है और आपका टॉर्क जो है वो कम है। क्लियर है? तो amount of rotation, effect of rotation जो हमने प्रोड्यूस किया है वो मेरा ज्यादा है, क्योंकि मैंने यहाँ पे ज्यादा टॉर्क लगाया है। अब बात होती है कि सर टॉर्क का वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, टॉर्क की वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है बेटा, तो टॉर्क की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए वो तो करते ही हैं, पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। देखिए टॉर्क की, टॉर्क और मोमेंट ऑफ अ फोर्स, इसी को हम टॉर्क बोलते हैं बेटा, इसी को हम मोमेंट ऑफ फोर्स बोलते हैं। द टॉर्क और moment of a force is the turning effect of the force about the axis of rotation. ये देखिए बेटा, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, यहाँ पर कोई पॉइंट है, अब इस पर आप फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है ना, इस पर आप फोर्स लगा रहे हैं इस पॉइंट पर, तो इस पॉइंट पर आप फोर्स लगा रहे हैं तो इसको लाइन ऑफ एक्शन इस तरीके से पीछे करिए और ये देखिए ये बन गया इसकी आर्म डी। तो एंगल कितने डिग्री है? 90 डिग्री। तो ये जो फोर्स है, जो फोर्स लीवर आर्म डी को क्या बोलते हैं बेटा, ये जो लेंथ गई है इसको मैं रेड कलर से कर देता हूं जिससे आपको क्लियर रहे। ये जो रेड कलर की लेंथ होती है बेटा, इसको बोलते हैं हम लीवर आर्म। क्या बोलते हैं बेटा इसको? लीवर आर्म। और लीवर आर्म पे लगने वाला, राइट एंगल पे लगने वाला फोर्स या फोर्स का कंपोनेंट, राइट एंगल पे लगने वाला फोर्स या फोर्स का कंपोनेंट क्या क्रिएट करता है बेटा? टॉर्क क्रिएट करता है। हाँ, यहाँ पे राइट एंगल पे लीवर आर्म से राइट एंगल पे लगने वाला फोर्स जो होगा वो क्या क्रिएट करेगा? टॉर्क क्रिएट करेगा। क्लियर है बेटा?
अब आप ये कह सकते हैं कि सर अगर फोर्स लीवर आर्म पे 90 डिग्री नहीं है तब क्या सीन बनेगा? तब देखिए, तब हमको कंपोनेंट रिजॉल्व करने पड़ेंगे। उस स्थिति में हमको कंपोनेंट रिजॉल्व करने पड़ेंगे। मैं आपको एक सीन क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे, देखिएगा हम कैसे कंपोनेंट रिजॉल्व करते हैं। यस, तो ये मान लीजिए मेरे पास कोई एक्सेस है और इस एक्सेस के अबाउट मैंने, ये मेरी आर्म है, ओके, ये मेरी आर्म है। अगर मैं 90 डिग्री पर फोर्स लगाऊँ <clears throat> तो बेटा कुछ ऐसे फोर्स आना था 90 डिग्री पर। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? बट बेटा मैंने <clears throat> 90 डिग्री पर फोर्स नहीं लगाया। मैंने 90 डिग्री पर फोर्स ना लगा करके मैंने किसी दूसरे एंगल पे फोर्स लगा दिया। मैंने किसी दूसरे एंगल पे फोर्स लगा दिया। तो जैसे ये है, अब इसे मैंने खींचने के लिए मुझे बिल्कुल सामने खींचना था 90 डिग्री पे, तो डेट कंडीशन पे क्या हो जाता, अपने पास में टॉर्क का फॉर्मूला हो जाता। ये अगर डी है और ये एफ है, आर है, एफ है, तो टॉर्क का फॉर्मूला हो जाता है सिंपल आर का मैग्नीट्यूड इंटू एफ का मैग्नीट्यूड, ये टॉर्क निकल आता। <clears throat> अब मैंने देख लीजिए, मान लीजिए मेरा फोर्स ये लगा हुआ है, लियो भाई साहब मेरा फोर्स ये है। अब आप पुराने फोर्स को भूल जाओ, ये अपने किसी काम का नहीं है। अब देखिए फोर्स के साथ मेरा एंगल 90 डिग्री नहीं है बल्कि कुछ ज़्यादा है। फोर्स के साथ जो एंगल बन रहा है आर का वो 90 डिग्री नहीं है। तो एंगल कहाँ लिया जाता है? बाहर वाले वेक्टर की तरफ। तो ये अगर आर है तो इसकी लाइन ऑफ एक्शन में बेटा ये भी क्या बनेगा? आर बनेगा कि नहीं बनेगा? बोलो श्योर। ओके, तो बेटा यहाँ पे अब इस फोर्स के दो कंपोनेंट हो जाएँगे। एक आर की डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स, तो मैं ब्लू कलर से फोर्स के कंपोनेंट को ब्रेक कर रहा हूं बेटा। तो आर की डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स क्या टूटेगा बेटा? एफ कॉस थीटा। बोलो क्लियर कि not clear? F cos theta. तो एक कंपोनेंट हमारा क्या टूट गया बेटा? एफ कॉस थीटा टूट गया, जो कहां जा रहा है? आर की डायरेक्शन में, एफ कॉस थीटा आर की डायरेक्शन में। और एक हमारा कंपोनेंट बेटा टूटेगा बिल्कुल इसके perpendicular, that will be F sine theta. Clear हो गया? हम्म, तो एफ कॉस थीटा क्या है बेटा? वो लीवर आर्म का एक्सियल कंपोनेंट है, तो वो तो लीवर आर्म के अलोंग लगेगा।
तो वो तो क्या करने की कोशिश करेगा? स्लाइड करने की कोशिश करेगा। मगर जो एफ साइन थीटा है ये क्या प्रोड्यूस करेगा बेटा? टर्निंग इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा। बोलो यस कि नो? तो यहाँ पे जो टर्निंग के लिए रिस्पॉन्सिबल फोर्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बेटा? F sine theta. Clear? तो टॉर्क की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टॉर्क मैंने आपको पढ़ाया था, lever arm multiplied by lever arm multiplied by आपका responsible force F sine theta. Clear? F sine theta. तो यहाँ पे बेटा जो टॉर्क का मैग्नीट्यूड प्रोड्यूस होगा that is equals to F into R into sine theta. Clear की नॉट क्लियर? तो ये टॉर्क का मैग्नीट्यूड होता है बेटा। अगर थीटा क्या है? थीटा आर वेक्टर और एफ वेक्टर के बीच का एंगल है। Theta is the angle between F vector and R vector. Clear बेटा? अब श्योर जैसे मान लो ये आपके घर का दरवाजा है, ये आपके घर का दरवाजा है, दरवाजा एक बंद सीन में है, आपका ये हिंज लगा हुआ है दरवाजे को खोलने के लिए। अब आप यहाँ पे सामने की ओर फोर्स लगाएँगे तो चलो दरवाजा खुलेगा, ठीक है ना। बट आप यदि यहाँ फोर्स ना लगाएँ, आप इस तरफ खड़े होकर के इसको जी भर के खींचे, क्या दरवाजा रोटेट करेगा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इस तरफ तो वैसे ही बंद हो रहा है, तो खींचता बस जाएगा। ज्यादा जोर से फोर्स लगा दिया तो दरवाजा अलग भी हो जाएगा कुंदे से, रोटेट तो बिल्कुल नहीं करेगा। बोलिए यस और नो? क्योंकि इस तरफ क्या है बेटा, इस तरफ आपकी लीवर आर्म है, इस डायरेक्शन में आपकी कौन सी आर्म है? लीवर आर्म, और आप लीवर आर्म के अलोंग ही अपना फोर्स लगा रहे हैं, तो कोई फर्क नहीं होगा क्योंकि टॉर्क जनरेट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आपकी लीवर आर्म भी वही डायरेक्शन में है और आपका फोर्स भी वही डायरेक्शन में है। तो आपका थीटा कितने डिग्री हो गया बेटा? Zero degree. तो टॉर्क इक्वल्स टू टॉर्क का मैग्नीट्यूड इक्वल्स टू कितना? एफ आर साइन थीटा। तो बेटा यहाँ पे थीटा कितने डिग्री हो जाएगा? जीरो डिग्री हो जाएगा। सो यहाँ पे हो जाएगा F into R into sine zero. Sine zero कितना होता है? जीरो होता है। तो आंसर टोटल कितना आ जाएगा? जीरो। मतलब कितना टॉर्क प्रोड्यूस होगा? Zero torque. बोलो क्लियर हो, समझ में आया कि नहीं आया? तो इस सिचुएशन में बेटा यहाँ पे जीरो टॉर्क प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसमें एक सिचुएशन और देखते हैं हम, इसमें हम एक सिचुएशन और देख लेते हैं। तो वो सिचुएशन क्या है?
देखिए, अभी तो आपने देखी एक सिचुएशन कि आपने ये दरवाज़ा लिया और ये दरवाज़ा था बेटा, ये आपके दरवाजे की एक्सिस थी और ये आपका खोलने के लिए लगा हुआ था, ब्लॉक लगा था खींचने के लिए, हैंडल लगा हुआ था। अभी आपने बेटा ये इसका ये इसका लीवर आर्म है, ये इसका रेडियस कह लो, लीवर आर्म कह लो, व्हाटसोएवर जो भी कह लो। अभी आपने जो फोर्स लगाया था इस डायरेक्शन में लगाया था ये, और आपने देखा था कि इस डायरेक्शन में फोर्स लगाने पर कोई टॉर्क प्रोड्यूस नहीं हुआ था, नहीं हुआ था ना बेटा? अब आप क्या करते हैं, खड़े हैं इस तरफ ही और अपना फोर्स, ये तो मिटा देता हूँ, पहले आपने फोर्स ऐसे ऐसे लगाया था, अब आप अपने फोर्स को थोड़ा बदल रहे हैं, जैसे छोटे बच्चे झूलते हैं पकड़ के दरवाजे में, आप हल्का सा टिल्ट देते हैं दरवाजे को और ये लेकर के आते हैं। अब देखिए बेटा, अब आपका जो रेडियस वेक्टर है वो ये जा रहा है, बोलो जा रहा है कि नहीं जा रहा है बेटा? और आपका जो फोर्स वेक्टर है बेटा ये, ये जा रहा है और ये दोनों के बीच का एंगल है, एग्री बेटा? तो आपके दो कंपोनेंट टूटेंगे, एक टूटेगा आपका एफ कॉस थीटा और एक टूटेगा आपका एफ साइन थीटा, है ना? क्या टूटेगा बेटा? F sine theta. अच्छा, मैंने एफ साइन थीटा छोटा क्यों बनाया है? क्योंकि बेटा ज्यादातर कंपोनेंट पूरा एक्सिस की तरफ ही टूट जाएगा, क्योंकि ये एक्सिस के करीब है और जो जिसके करीब होता है वो उस तरफ उसका ज्यादा कंपोनेंट टूटता है। टूटता कि नहीं टूटता? तो एफ कॉस थीटा तो काफी बड़ा ब्रेक होगा, बट एफ साइन थीटा एकदम नन्हा सा ब्रेक होगा। तो इसके एफ साइन थीटा के कारण हल्का सा टॉर्क प्रोड्यूस होगा और आपका दरवाजा हल्का सा शायद थोड़ा सा चेंज हो जाए। बोलो यस कि नो? मेरी बातें समझ में आ रही हैं आपको? तो यहाँ पे टॉर्क कितना प्रोड्यूस होगा एफ साइन थीटा के कारण, तो टॉर्क प्रोड्यूस हो जाएगा, टॉर्क मेरे को बार बार वेक्टर लिख देता हूँ, स्केलर लिखना भी तो, तो torque is equals to applied force F sine theta into दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये देखिए एफ साइन थीटा और आर का एंगल 90 डिग्री है, तो ये 90 बन रहा है यहाँ पे इंटू आर, तो मैग्नीट्यूड हो जाएगा torque is equals to F into R sine theta. ये हो गई एक बात। अब इसको वेक्टर फॉर्म में मैं लिखता हूँ बेटा, देखिए ध्यान से, जब एक वेक्टर दूसरे वेक्टर की ओर घूमता है तो जो तीसरा वेक्टर होता है वो इसके एक्सिस में जनरेट होता है। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आर एफ की डायरेक्शन में घूम रहा है, समझिएगा इस चीज को अच्छे से। ये वेक्टर आर है और आप आर को किसकी डायरेक्शन में घुमा रहे हो, एफ की डायरेक्शन में घुमा रहे हो। आर को किसकी डायरेक्शन में घुमा रहे हो, एफ की डायरेक्शन में घुमा रहे हो।
हम्म तो जो वेक्टर जनरेट होगा, जब ए को आप बी की तरफ घुमाते हो तो राइट हैंड अपना राइट हैंड उठाओ और राइट हैंड को इस तरीके से रोटेट करो। एक सेकेंड, अब मुझे स्क्रीन प्रेजेंट करनी पड़ेगी। आर क्रॉस एफ। चलिए देखिए, तो ये हमारे पास इस तरीके से ये आर है, इधर की डायरेक्शन में ये आर है, ओके। तो राइट हैंड से जो भी करना है राइट हैंड से करना है। तो ये हमने आर कर लिया हॉरिजॉन्टल, और एफ कहाँ है? आगे की तरफ, थोड़ा आगे है। तो जैसे ही मैंने आर को एफ की तरफ मूव किया तो मेरा अंगूठा कहाँ गया? डाउनवर्ड, ठीक है। मेरा अंगूठा कहाँ जा रहा है बेटा इस सिचुएशन में? डाउनवर्ड जा रहा है। जा रहा है कि नहीं जा रहा है बताइए? तो ऐसा करने से हमारा जो अंगूठा है आपको डाउनवर्ड जाता हुआ दिखाई देगा, ठीक है ना। तो आपने देखा कि जो अभी हमने देखा कि आर को हमने एफ की डायरेक्शन में कैसे रोटेट किया। सो ये हमारे पास में आर था और आर वेक्टर को हमने एफ वेक्टर की डायरेक्शन में रोटेट कर दिया था। तो रोटेट किया था तो टॉर्क जो जनरेट हुआ हमारे पास that is in vector form is equals to R cross F, ठीक है। तो टॉर्क जो होता है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन में जनरेट होता है, मतलब टॉर्क का जो वेक्टर जनरेट होगा वो आइदर ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। दैट्स वाई टॉर्क को हम कैसा वेक्टर कहते हैं बेटा? एक्सियल वेक्टर। कैसा वेक्टर कहते हैं? एक्सियल वेक्टर। जो एक्सिस ऑफ रोटेशन में क्रिएट होता है उसको हम बोलते हैं एक्सियल वेक्टर। क्लियर? अब यदि हम टॉर्क को ओपन कर लें क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्मूले से, सो टॉर्क कैसे ओपन होगा देखिए, वेक्टर आर क्रॉस एफ किस तरीके से ओपन होता है। Torque is equals to mod R mod F sine theta और direction wise N cap. N cap क्या बता रहा है कि टॉर्क की डायरेक्शन जो होगी वो परपेंडिकुलर टू द प्लेन होगी रोटेशन के हिसाब से। एंटी क्लॉकवाइज है तो ऊपर प्लेन के और क्लॉकवाइज है तो नीचे प्लेन के। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ, एंड क्लॉकवाइज जब बेटा क्लॉकवाइज होगी तब नीचे जाएगी डायरेक्शन, और अगर एंटी क्लॉकवाइज होगी, ठीक है बेटा, एंटी क्लॉकवाइज तो कहाँ जाएगा? ऊपर जाएगा, ठीक है। तो टॉर्क कहाँ जनरेट होगा? ऊपर की तरफ जनरेट होगा। एंटी क्लॉकवाइज में ऊपर की तरफ और क्लॉकवाइज में नीचे की तरफ। क्लियर?
ठीक है, ये तो एन कैप के दो सेंस हो सकते हैं, एक ही प्लेन के दो परपेंडिकुलर दो नॉर्मल्स बन सकते हैं। अब यदि मैं टॉर्क का मैग्नीट्यूड ले लेता हूँ बेटा, अगर मैं इनकेस टॉर्क का मैग्नीट्यूड ले लूँ, सो मैग्नीट्यूड लेने पर कितना हो जाएगा, mod R F sine theta. N cap का magnitude, N cap unit vector है, आप सब जानते हैं यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है, तो टॉर्क का मैग्नीट्यूड सिंपली टॉ लिखा जा सकता है equals to R F sine theta. Yes, अब हम इसके स्पेशल केसेस बना लेते हैं। केस नंबर फर्स्ट, अलग-अलग केसेस हम देख लेते हैं कि थीटा की अलग-अलग वैल्यू के लिए क्या होगा। पहला केस है if theta is equals to zero degree और 180 डिग्री। अगर जो फोर्स है वो लीवर आर्म के पैरेलल या एंटी पैरेलल काम करेगा तो टॉर्क इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, एफ आर साइन जीरो हो जाएगा या साइन 180 हो जाएगा। और साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है, जीरो, तो आंसर टॉर्क इक्वल टू कितना जनरेट होगा, जीरो, मतलब कोई रोटेशन प्रोड्यूस नहीं होगा। ठीक है, सेकेंड केस लेता हूँ, theta is equals to 90 degree. Second case है थीटा इक्वल्स टू 90 डिग्री। तो सेकेंड केस में देखिए क्या हाल होगा, ये अपने पास में हिंज है, यहाँ से एक लीवर आर्म ये कनेक्टेड है और आप इस पे 90 डिग्री का फोर्स लगा रहे हैं एग्जैक्टली। तो अगर आप 90 डिग्री का फोर्स लगा रहे हैं तो torque is equals to R F sine theta, सब मैग्नीट्यूड चल रहा है बेटा। So R F sine theta तो torque is equals to R into F and sine 90। तो साइन 90 इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा, वन हो जाएगा। So torque is equals to R into F. याद रखिएगा ये मैक्सिमम टॉर्क है, क्योंकि साइन की वैल्यू 90 की वैल्यू, साइन 90 की वैल्यू 1 से ज़्यादा नहीं हो सकती। साइन की मैक्सिमम वैल्यू 1 है, तो बेटा इसको हम क्या कहेंगे, this is maximum amount of torque equals to lever arm multiplied by force applied. बोलो क्लियर बेटा? तो इसलिए बेटा सबसे ज़्यादा टॉर्क कब मिलेगा, जब आप फोर्स को 90 डिग्री पर लगाएं। इसीलिए आप जो भी चीज़ें दरवाजे वगैरह खोलते हैं उसमें आपको सबसे कम फोर्स लगाना है, तो आप अपने हाथ को एकदम सामने रख करके, परपेंडिकुलर रख करके खींचेंगे तो आपको कम फोर्स लगेगा। अब अपने हाथ को अगर आप ऐसे पीछे की तरफ करके खींचेंगे, है ना, तो बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा दरवाजे को खोलने के लिए। समझ पा रहे हो बेटा? यस, <clears throat> ठीक है। सो दिस इज टॉर्क, ये हो गई टॉर्क की बात। So maximum torque equals to कितना होता है, R into F. Okay, so ये देखिए फिगर 6.8 यहाँ तक तो हम बताइए, it is measured as the product of the magnitude of force and the perpendicular distance between the line of action of force and the axis of rotation. हाँ, तो ये कैसे निकाला जाता है बेटा? फोर्स निकाली जाती है और फोर्स के साथ जो परपेंडिकुलर लेंथ होती है उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। Figure 6.8 shows a body free to rotate about a vertical axis through O. A horizontal force F is applied on it. F, uh, point P rotates it about the axis. D is the perpendicular distance. Then what is torque? Torque is equal to applied force F multiplied by perpendicular distance ON. So torque का magnitude is equals to F into N. In simple language it is equals to F into D. So torque equal to force multiplied by lever arm. बोलो क्लियर है बेटा? बट याद रखिएगा ये तभी लगेगा जब फोर्स और लीवर आर्म एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। ये तभी के लिए इतने अच्छे सपने प्यारे प्यारे कि इतना इजी क्वेश्चन लग जाएगा। अगर मैं टॉर्क की बात करूँ डायमेंशन की, तो torque is equals to force into distance. Force को बेटा न्यूटन में नापते हैं और डिस्टेंस को मीटर में नापते हैं, तो टॉर्क की यूनिट नोट कर लेंगे न्यूटन मीटर। क्या हो जाएगी बेटा? Newton metre. याद रखिएगा एक बात कि वर्क के केस में भी फार्मूला फोर्स इनटू डिस्टेंस होता था, तो वहाँ भी फोर्स को न्यूटन में मेजर करते थे, डिस्टेंस को मीटर में मेजर करते थे बेटा, बट वहाँ न्यूटन मल्टीप्लाइड बाई मीटर को हम लोग क्या बोलते थे? जूल बोलते थे। बट यहाँ पर हम जूल नहीं बोलेंगे, यहाँ पे न्यूटन मीटर न्यूटन मीटर ही रहेगा। क्लियर? हाँ, नहीं, क्योंकि आपने जूल कर दिया तो दुनिया के लिए वो एनर्जी हो जाएगी। ओके, सो यहाँ पे क्या रहेगा बेटा? न्यूटन मीटर ही रहेगा। अब डायमेंशन फार्मूला वही आएगा, फोर्स इंटू डिस्टेंस का एम एल टू टी की पावर माइनस टू, वही जो एनर्जी का आता था। मतलब टॉर्क का डायमेंशन फार्मूला और एनर्जी का डायमेंशन फार्मूला सेम होता है। क्लियर? हाँ, साइन कन्वेंशन की बात कर ली, मैंने बता दी आपको बातों बातों में कि अगर एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हो रहा है तो एन कैप बेटा ऊपर की तरफ जाएगा। अगर एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है, यदि एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है कुछ इस तरीके से, ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है, तो बेटा जो एक्सियल वेक्टर जाएगा वो कहाँ की तरफ जाएगा? ऊपर की तरफ जाएगा। और इस केस में आपका जो टॉर्क होगा वो क्या होगा बेटा? पॉजिटिव। क्लियर? आप अपने हाथ की हथेली की, दाएँ हाथ की उंगलियों को ऐसे मोड़ करके भी देख लें, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप अपनी उंगलियों को मोड़ें तो आपका अंगूठा ऊपर की तरफ जाएगा।
ठीक है ना? यस, इस तरीके से। अब हाथ मुझसे बन नहीं रहा है बनाते हुए, ठीक है ना? तो ये देखिए इस तरीके से ऊपर की तरफ जाएगा। सो दिस इज पॉजिटिव. अगर आप क्लॉकवाइज रोटेशन देंगे तो आपका जो एन कैप है डाउनवर्ड जाएगा और उस समय आपका टॉर्क क्या लिया जाएगा बेटा? नेगेटिव लिया जाएगा। तो for anti clockwise rotation torque is positive and clockwise rotation torque is negative. Clear बेटा? चलिए अब अगला प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट, ये मैंने आपको बता दिया है। What is moment? Mass into, तो ये हालांकि उस पर काम कर रहा है अपने पास टॉर्क पर। तो मैंने आपको उस दिन मोमेंट का रिलेशन बताया था। वो जो मैंने मोमेंट का रिलेशन बताया था वो क्या था? वो मैंने मोमेंट थ्योरम आपको बताई थी। मैंने मोमेंट थ्योरम आपको जो बताई थी वो थी कि sigma M X equal to zero, ये थी sigma M X equal to zero. X क्या थी? Distance from centre of mass, मतलब M one X one plus M two X two equal to zero, ठीक है ना। याद रखिएगा ये जो एम एक्स लग रहा है ये मोमेंट ऑफ फोर्स नहीं है, ये मोमेंट ऑफ मास है। क्या है बेटा? मोमेंट ऑफ मास का मोमेंट है। जी हाँ, ये मास का मोमेंट था। अब हम पढ़ने वाले हैं फोर्स का मोमेंट। अब हम फोर्स का मोमेंट पढ़ने वाले हैं और ये है हमारे पास principle of state and explain the principle of moment of rotational motion. ये देखिए, तो अब हमको समझना है प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट। तो ये कहना है इनका कि अगर कोई बॉडी है, when a body is in rotational equilibrium, तो रोटेशनल इक्विलिब्रियम का मतलब समझिए, ये आपके पास में कोई पिवॉट बोलते हैं, जिसके ऊपर बॉडी रखी होती है उसके ऊपर पिवॉट है, और ये पिवॉट है और इस पिवॉट के ऊपर आपने D1 distance पर एक ब्लॉक लगाया है जिसका मास है m1, और D2 distance पर एक ब्लॉक लगाया है जिसका मास है m2, और एक ऐसी स्थिति आपने प्राप्त कर ली है कि ये बिल्कुल नहीं हिल रहा है, बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो बिल्कुल जब नहीं हिल रहा है तो इसको आप क्या बोलोगे? This body is in rotational equilibrium. समझ में आया मैंने क्या कहा बेटा? देखिए, आपने ऐसी सीन को देखा होगा, कभी गांव वगैरह के इंसान अपने घर से जब निकलते हैं तो अपने कंधे पे एक ऐसे डंडी से ले लेते हैं जब दूर जाना होता है, और यहाँ पर एक बड़ा सा थैला लटका लेते हैं, एक थैला लटका लेते हैं और यहाँ से हाथ पकड़े रहते हैं ऐसे, ये हाथ इनका आके कनेक्ट हो जाता है। बोलिए, देखा आपने कभी ऐसा सीन?
तो देखा होगा आपने कि ये वाला एंड जो होता है इसकी डिस्टेंस डी वन है, ये काफ़ी बड़ा रहता है और ये एंड छोटा रहता है क्योंकि हाथ तो छोटे ही होते हैं, डिस्टेंस डी टू है। और उसके बाद ये जो चीज़ होती है ये रोटेशनल इक्विलिब्रियम में आ जाती है, मतलब ना ये हिस्सा इधर मूव करता है ना ये हिस्सा इधर मूव करता है, तो रोटेशनल इक्विलिब्रियम। तो उस रोटेशनल इक्विलिब्रियम का कारण क्या है, यही हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। उस रोटेशनल इक्विलिब्रियम का कारण है, देखिए आपका जो एफ वन है, मास M one, mass F M one का वेट फोर्स कितना बनेगा बेटा, M one G that is W, और एफ टू का फोर्स कितना बनेगा, एम टू जी, और M two G that is equals to W two. Clear कि नॉट क्लियर? वेट फोर्स है। इस एफ वन का जो मोमेंट जनरेट होगा वो कैसा है बेटा, ध्यान से देखो, ये वाली चीज ऐसी आ रही है तो ये है क्लॉकवाइज मोमेंट, और ये वाली चीज क्या है, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। बोलो जनरेट होगा कि नहीं होगा? मतलब ये वाली चीज क्या करेगी, इधर वाले हिस्से को ये वाला मास क्लॉकवाइज मोमेंट देगा और ये वाला मास क्या देगा, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। तो टॉर्क की बात कर लूं तो ये वाला मास कैसा मोमेंट देगा, क्लॉकवाइज टॉर्क देगा, और ये वाला मास कैसा देगा, एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क। बोलो यस कि नो? हाँ, टॉर्क को ही यहाँ मोमेंट बोलते हैं, moment of force. So anti clockwise moment कितना बन जाएगा बेटा, देखो F one multiply by D one, और एफ वन कितना है बेटा, force is weight force here, तो W one into D one, और क्लॉकवाइज मोमेंट कितना है बेटा, W two into D two. बोलो यस कि नो? हम्म, तो F one D one equal to W one D one, and clockwise moment इस वाले का कितना है बेटा, W two into D two. अगर इक्विलिब्रियम है तो थ्योरम ऑफ मोमेंट क्या कहती है कि जितना एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट होगा उतना क्लॉकवाइज मोमेंट होगा। मतलब F one D one equal to F two D two that is equals to W one D one equals to W two into D two. Clear कि नॉट क्लियर? हाँ, इसी प्रिंसिपल को बेटा हम लोग कहते हैं लीवर प्रिंसिपल, ठीक है। इसी प्रिंसिपल को हम क्या बोलते हैं, लीवर प्रिंसिपल। तो यदि उस इंसान के से समझा जाए तो अगर ये डब्ल्यू वन है और ये डी वन है, तो यहाँ पर बंदे का जो एफर्ट है डब्ल्यू टू कितनी डिस्टेंस पे लगेगा, डी टू डिस्टेंस पे लगेगा। ओके, हाँ, तो इसको कैसे कह दिया गया है अच्छी भाषा में, इसको कह दिया गया है लोड, क्योंकि आपने इस तरफ लोड लटकाया था, लोड लटकाया था, तो मैं कहूँगा लोड मल्टीप्लाई बाई लोड तक की जो आर्म थी उसे कहा गया लोड आर्म। क्या कहा गया भाई, लोड आर्म। मतलब इस इंसान के रेफरेंस में ये लोड है और यहाँ तक की जो डिस्टेंस है दैट इज लोड आर्म। तो load into load arm equals to, ये क्या लगा रहा है बेटा यहाँ पे, this is effort into effort arm, ठीक है। So load into load arm equal to effort into effort arm. This is called principle of lever. Clear? चलिए, सो ये प्रिंसिपल ऑफ लीवर यहाँ पे कंप्लीट होता है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन हमारे सॉल्व हो जाएँगे। अब आइए अगले बात करते हैं अगले टॉपिक की, that is what is couple. Couple क्या है भाई साहब? देखिए, फोर्सेस के जोड़े को कपल बोलते हैं। इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस के जोड़े को आप क्या बोलते हैं? कपल बोलते हैं। आप ये देखिए कि वो जो झूला था जो आपके घर के पार्क में लगा था, वो कुछ ऐसा है। इसके एक टोकरी यहाँ है और एक टोकरी यहाँ है, ठीक है ना। अगर झुलाने वाला, इसको मैंने टेढ़ा कर दिया, सीधा लगा लो भाई, झुलाने आने वाला हूँ मैं, तो एक टोकरी यहाँ है, एक टोकरी इसकी अपोजिटली बिल्कुल बाइंड है, यहाँ है। अगर मैं अकेले झुलाने वाला हूँ और मैं आकर के इसको धक्का मार रहा हूँ, यहाँ पे खड़ा हो गया मैं इस तरीके से, और ये इसको धक्का मार रहा हूँ, ये मारा इस तरीके से, तो मैंने इसको क्या दे दिया, टॉर्क दे दिया, ठीक है। अब मान लो यदि मैं टॉर्क दे दिया मैंने, तो कितना टॉर्क जनरेट होगा बेटा? Torque is equals to F into D. D इसकी डिस्टेंस है यहाँ से सेंटर से। बोलो बेटा यस की नो? ठीक है। बट यदि मान लो कोई मेरा हमशक्ल यहाँ भी, भी आ गया और उसने बोला तुम इधर से मारना, मैं इधर से मारूँगा, तो इसने इधर से भी एफ फोर्स दिया, डिस्टेंस यहाँ के भी डी है, इसने मारा इधर से लपटा, ये मारा, तो देखिए यहाँ का भी टॉर्क कितना जनरेट हुआ, एफ इंटू डी, किस डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज। इसका भी डायरेक्शन, क्योंकि ये यहाँ आएगा। हेलो हेलो, आवाज आ रही बेटा? हाँ, इसका भी बेटा एफ इंटू डी, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसका भी दोनों टॉर्क जनरेट होगा। तो बताइए डबल फायदा होगा कि नहीं होगा? हाँ, तो ऐसे इक्वल एंड अपोजिट फोर्स, क्योंकि ये भी फोर्स एफ है, ये भी फोर्स एफ है, इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस है ना, इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस के जोड़े को हम क्या बोलते हैं, जो इफेक्ट ऑफ रोटेशन प्रोड्यूस करते हैं उसको हम बोलते हैं टॉर्क ऑफ अ कपल, ठीक है ना। तो यदि यहाँ पे मैं टोटल निकालूं बेटा तो कितना हो जाएगा, अपन को एक तरीके से टोटल डबल टॉर्क मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा बेटा, इसका मिल जाएगा एफ डी और इसका भी मिल जाएगा एफ डी, दोनों एंटी क्लॉकवाइज सेंस में है तो टोटल टॉर्क हो जाएगा torque one plus torque two यानी कि टू एफ डी। बोलो यस कि नो, कोई दिक्कत? दूसरे तरीके से इसको समझो बेटा। दूसरा तरीका ये है कि ये अपनी बन गई इस समय लीवर आर्म, एक फोर्स परपेंडिकुलर एफ यहाँ लग रहा है और एक फोर्स परपेंडिकुलरली बाहर लग रहा है, तो दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई बेटा, टू डी। पहले हमने अलग-अलग निकाला था, अब रूल समझो। तो अब जो torque of a couple equals to force, मैं मैग्नीट्यूड निकाल रहा हूं अभी, इसको मैं वेक्टर नहीं लगाऊंगा, तो क्या हो जाएगा बेटा, आइदर फोर्स, क्योंकि एक ही फोर्स लग रहा है, force multiply by perpendicular distance between forces. याद रखिएगा ये फॉर्मूला होता है। तो एक फोर्स यहाँ है, एक फोर्स यहाँ है। अब इन दोनों फोर्सेस की परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप देख सकते हो, दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है बेटा, टू डी। बोलो है कि नहीं है? तो दोनों perpendicular, so answer torque is equals to F into two D, ये हो जाएगा। क्लियर? वैसे देख रहे थे तो भी वैसे आ रहा था और इधर देख रहे हो तो ये भी आएगा। चलिए सो बात करते हैं यहाँ पे couple. A pair of equal and opposite forces acting on a body along the two different line of action constitute a couple. तो देखिए एक लाइन ऑफ एक्शन इसकी नीचे की ओर है और एक लाइन ऑफ एक्शन इसकी ऊपर की ओर है। अगर दो अलग-अलग लाइन ऑफ एक्शन में फोर्सेस काम करते हैं तो वो कपल कंस्टिट्यूट करते हैं। When we steer a bicycle round, bend our both hand on the handle bars, we apply a couple. जब आप साइकिल चलाते हैं तो आप कपल अप्लाई करते हैं। आप दो हाथ से जब साइकिल चलाते हैं तो आप कपल अप्लाई करते हैं। ये देखिए ये साइकिल का हैंडल है। आप साइकिल के हैंडल को मोड़ने के लिए देखिए क्या करते हैं, जब आप मोड़ते हैं तो इसको अंदर की तरफ ले जाते हैं और इसको बाहर की तरफ ले जाते हैं। बोलो यस कि नो? ये पीछे की तरफ आता है और ये वाला हिस्सा आगे की तरफ आता है। तो आखिर काम तो दोनों एक ही कर रहे हैं। बोलिए यस और नो, एंटी क्लॉकवाइज। तो ये कपल जनरेट होगा, ठीक है ना, किसके अबाउट, वो बीच में जो डंडा निकला होता है उसके अबाउट। यस।
Yes, so when we steer a bicycle round bend our both hand and the handlebars and we apply a couple. Moment of the couple की बात करता हूँ बेटा, बहुत ही सिंपल। तो मोमेंट ऑफ अ कपल निकालने के लिए ये अपने पास में पॉइंट ओ है जिसके अबाउट हम घुमाना चाह रहे हैं। तो फोर्स एक नीचे लग रहा है, डिस्टेंस कितनी हो गई बेटा, ओ ए। तो बेटा कितना टॉर्क जनरेट होगा पहले वाले फोर्स का, एफ इंटू ए ओ या ओ ए। किस तरफ जनरेट होगा बेटा इसका टॉर्क, ये हो गया एंटी क्लॉकवाइज। इसका टॉर्क देखिए बेटा एफ इंटू ओ बी, ये भी कैसे जा रहा है बेटा, एंटी क्लॉकवाइज ही जा रहा है, देख लो यस कि नो। तो दोनों ऐड हो जाएँगे क्योंकि दोनों एंटी क्लॉकवाइज है। एफ कॉमन ले लूँगा तो A O plus O B, finally क्या बन गया आपके पास, एफ इंटू ए बी। बन गया कि नहीं बन गया? ए बी मतलब दोनों फोर्सेस के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो टॉर्क का फॉर्मूला बन गया torque equal to F into D. तो moment of a couple, couple का मोमेंट, कपल के मोमेंट को ही टॉर्क ऑफ अ कपल भी बोलते हैं या मोमेंट ऑफ अ कपल बोलते हैं, equals to force multiply by perpendicular distance between the forces. बोलिए क्लियर है बेटा? हम्म, तो perpendicular distance between the forces पे ये डिपेंड करता है। अब याद रखिएगा, चाहे ये पॉइंट कहीं भी हो दोनों फोर्सेस के बीच का, दोनों फोर्सेस जिस पॉइंट के अबाउट लग रहे हैं वो कहीं भी हो, इससे हमारा मतलब नहीं है, क्योंकि हमारी दोनों की distance D one plus D two बाद में ए बी बन ही जाना है। बोलो बनना है कि नहीं बनना है? इसलिए जो amount of torque in a couple आता है वो रोटेशनल एक्सिस की पोजीशन पर डिपेंड नहीं करता। समझ में आया? हाँ, क्योंकि उसका एडिशन होकर के तो लिखिए हेंस टॉर्क और moment of a couple is independent of the choice of fulcrum और द पॉइंट ऑफ रोटेशन। मतलब आप किसके अबाउट घुमा रहे हो इससे कोई मतलब नहीं है। क्लियर बेटा? चलिए, तो ये हमारे पास टॉर्क का पोर्शन हो गया, हमारे पास कपल का पोर्शन पूरा हो चुका है। अब इसके बाद हमारे पास आता है work done by a torque. Torque कितना काम करता है, टॉर्क जो है आपके पास में कितना काम करेगा, ठीक है। तो आप जानते हैं कि वर्क जो है डिस्प्लेसमेंट देता था, आपको याद होगा, वर्क से मैं आपको दिलाता हूँ, D W is equals to F dot D X, पढ़ा था आपने? क्योंकि जो फोर्स होता था वो स्लाइडिंग इफेक्ट देता था, बट यहाँ पे जो वर्क अगर टॉर्क कराएगा तो D W is equals to force की जगह क्या लगेगा, टॉर्क डॉट डी थीटा। ठीक है बेटा।
क्योंकि टॉर्क क्या प्रोड्यूस करेगा बेटा? एंगल प्रोड्यूस करेगा। यस कि नो? टॉर्क क्या प्रोड्यूस करेगा बेटा? एंगल प्रोड्यूस करेगा। तो ये छोटा सा एंगल है डी थीटा, तो D W is equals to torque dot d theta. Integrate कर दो बेटा, तो डी डब्ल्यू का integration is equal to integration of torque dot d theta. May be theta की वैल्यू थीटा वन से लेके थीटा टू, तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा? डब्ल्यू थीटा वन से लेके theta two torque into d theta. Clear कि not clear? Hello, torque into d theta, ये वर्क की वैल्यू आ गई। बोलो क्लियर है? आपको भूलना नहीं चाहिए, मैंने आपको वर्क पढ़ाया है। Work equals to F dot D x, variable force का किया गया काम एक्स वन से लेके एक्स टू। तो यहाँ पे फोर्स की जगह कौन लग रहा है? टॉर्क लग रहा है। एंगल रोटेशनल है तो लिमिट थीटा वन से लेके थीटा टू। क्लियर हुआ भाई? ओके, सो ये देखिए, अब इसको मैं प्रूफ करा सकता हूँ। इसको आप खुद से पहले कोशिश करिए प्रूफ करने की, है ना, फिर बहुत ईजी है। तो ये आपके पास आ जाएगा work done equals to theta one से लेके theta two torque d theta. Now अगर आप दोनों तरफ डेल्टा टी का, अभी आपने देखा, आ, हमने आपको क्या बताया, हमने आपको बताया D W is equals to T into d theta. अगर आप दोनों तरफ डिवाइड कर दें किससे, डी टी से, तो D W by D T is equals to torque into d theta by D T. D W by D T को क्या बोलते हैं? वर्क पर यूनिट टाइम को बोलते हैं power, equals to T. And d theta by D T को क्या पढ़ाया मैंने, श्योर बताइए। Rate of change of angular displacement को क्या पढ़ाया गया आपको? Angular velocity. So P equals to T omega, tau omega. Clear? P equals to tau omega. देखिए बच्चों, ये छोटा सा एक टॉपिक है, इसको कर लेता हूँ। Write an expression for the torque in three dimensional motion, hence write the expression for rectangular component of torque. ठीक है, define torque, derive an expression for the torque in its Cartesian coordinate. तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि what is torque. Torque is equal to होता है आर क्रॉस एफ, मतलब R vector cross F vector. तो आपको एक वेक्टर आर का दिया रहेगा। What is R? Position vector रहेगी लिवर आर्म की, जैसे आपके पास में कोई लिवर आर्म है यहाँ से यहाँ तक, तो इसके कोऑर्डिनेट कितने हैं, एक्स वाई जेड। तो बेटा इसका वेक्टर क्या निकल करके आएगा, X I cap plus Y J cap plus Z K cap, है ना, प्लस जेड के कैप। अगर ये जीरो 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 ले रहे हो तो, अगर जीरो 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 नहीं ले रहे हो, ये पॉइंट है X one Y one Z one और ये वाला पॉइंट है X two Y two Z two. तो मैंने आपको पढ़ाया है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर।
है ना? क्या बन जाएगा बेटा अपने पास में? आर वेक्टर अपने पास बन जाएगा। X two minus x one i cap plus y two minus y one j cap plus z two minus z one k cap. Clear बेटा? हाँ और इस पे आप क्या अप्लाई कर रहे हो बेटा? फोर्स एफ़ अप्लाई कर रहे हो तो टॉर्क का फॉर्मूला वेक्टर सेंस में क्या होता है बेटा? आर क्रॉस एफ़. अब मैंने आपको पढ़ाया है ए क्रॉस बी का क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं। सबसे पहले i cap j cap k cap, फिर आर के वेक्टर कंपोनेंट रख देते हैं कार्टेशियन कंपोनेंट्स, तो आर का कार्टेशियन कंपोनेंट होगा एक आर का एक्स पार्ट, are का वाई पार्ट, are का जेड पार्ट, फिर एफ के कंपोनेंट, एफ का एक्स पार्ट, एफ का वाई पार्ट, एफ का जेड कंपोनेंट, क्योंकि फोर्स भी थ्री डी फॉर्म में लगेगा, सो इसके भी नेचुरली तीन कंपोनेंट होंगे, F x i cap plus F y j cap plus F z k cap. समझ रहे हैं बेटा आप? सो आर क्रॉस एफ इस तरीके से हम ओपन कर सकते हैं। Torque is equals to R cross F. Clear कि not clear? So this is R, this is F, और ये बन जाएगा हमारे पास आर क्रॉस एफ। अब इसको मैंने आपको ओपन करना सिखा रखा है, तो ओपन करके आप टॉर्क का एक्स कंपोनेंट, क्योंकि टॉर्क भी तीन पार्ट में निकलेगा, torque x i cap plus torque y j cap plus torque z k cap, तो ये एक्स कंपोनेंट निकाल लिया, ये वाई कंपोनेंट, ये जेड कंपोनेंट। मेनली आपको क्वेश्चन यहाँ तक मिलेंगे टॉर्क निकालने वाले। क्लियर? ठीक है, तो अब आपको इस तरीके से इसके क्वेश्चन टॉर्क के बेस के करने हैं।